किसी भी टाइम आएंगे सिर्फ आपको बिल्डिंग मिलेगा, आदमी कम मिलेंगे। साक्षात पुजारी हो तो उसका कभी कभी भगवान का दर्शन होता है, उसी प्रकार ये कभी कभी खुलता है।
देखिए, बहुत बड़ी बात कर रहे हैं। जिस प्रकार से भगवान आ, का दर्शन होता है कभी कभी, उसी प्रकार से यहाँ पे जो स्वास्थ्य कर्मी हैं उनका दर्शन कभी कभी हो पाता है।
भगवान का दर्शन सर उस पुजारी को होता है जो पुजारी जन्मजात वैष्णव हो, जिन्होंने कभी जिंदगी में लहसुन प्याज मीट मछली शराब नहीं, नौ दिन अखंड तपस्या तब उसको भगवती भगवान का आशीर्वाद मिलेगा। लेकिन ये महाशय लोग उनसे भी बढ़ के हैं, इनका दर्शन होना समझ लीजिए भगवान का दर्शन होने के बराबर है।
स्वास्थ्य
आप देख रहे हैं kewalsach news।
नमस्कार, मैं हूं सागर कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं kewalsach news। अभी हम लोग बांका के दुधारी पंचायत में हैं, दुधारी गांव में आए हुए हैं। हम आपको दिखाने जा रहे हैं ये ताला। ध्यान से देखिए इस ताले को, और इस ताले के ठीक पीछे एक बोर्ड लगा हुआ है। और ये, ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं, ये यहाँ की महिलाओं के आकांक्षाओं पर ये ताला लगा हुआ है। ये जो ताला आप देख रहे हैं, यहाँ की जो गरीब महिलाएं हैं, बेरोजगार जो महिलाएं हैं, उनकी भावनाओं पर ताला लगा हुआ है, उनकी आकांक्षाओं पर ताला लगा हुआ है और उनके बेरोजगारी से जो रोजगार की तरफ बढ़ने का जो मर्म है उस पर ताला लगा हुआ है। आप मेरे ठीक पीछे आप ये बोर्ड देख रहे हैं, मैं बोर्ड को पढ़कर दिखाता हूं। बोर्ड पर बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है, मुख्यमंत्री तसर विकास परियोजना अंतर्गत। फिर से मैं पढ़ता हूं, मुख्यमंत्री तसर विकास परियोजना अंतर्गत सामान्य सुलभ केंद्र की स्थापना, महिला तसर धागाकरण केंद्र, जोगी डी दुधारी बांका, कार्यान्वयन पदाधिकारी, अग्र परियोजना पदाधिकारी तसर अग्र परियोजना केंद्र इनारावरण कटोरिया बांका। अब इसके पीछे की कहानी मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पे देखिए ये लिखा भी हुआ है, थोड़ा सा धुंधला दिख रहा है। दुर्गा, देखिए यहाँ दुर्गा दू थोड़ा मिट गया है, लेकिन हम लोगों ने गांव वालों से बात किया तो उन्होंने बताया कि यहाँ दुर्गा लिखा हुआ है, दुर्गा स्वयं सहायता समूह जोगीडीह, और ये महिला सिलाई बुनाई सह विकास केंद्र बांका। अब आप ये बात समझिए कि इस भवन के अंदर में कई ऐसे मशीन रखे हुए हैं जिससे महिलाएं धागा बुनती थी, कोकुन बनाती थी और उसको, उसको बेचकर अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता था। लेकिन वो सब नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस केंद्र को चलाने वाला कोई नहीं है, इस केंद्र की देखभाल करने वाला कोई नहीं है। और जो लोग उनको खुलवाने वाले थे, जो महिलाओं से काम लेने वाले थे, वो महिलाओं, महिला जो काम कर देती थी, बना देती थी, तस्सर बना देती थी, तो उनको पैसा नहीं दिया जाता था। आप देखिए कि ये जो चरखा है, ये, ये मशीन अंदर में लगभग पंद्रह की संख्या में मशीन यहाँ पर पड़ा हुआ है। हमारे रिपोर्टर, हमारे कैमरा पे आप देख रहे हैं कि किस प्रकार के मशीन है तस्सर बनाने वाले। हाँ, ये, ये देखिए कितने अच्छे अच्छे मशीन पड़े हुए हैं और सब ठप पड़े हुए हैं, रखे हुए हैं। यानी ये जो पूरी तरह से ये प्रक्रिया है, इस पर एक सवालिया निशान आप देख रहे हैं। ताला लगा है इसलिए हम अंदर नहीं जा पा रहे हैं, हम आपको खिड़की के माध्यम से दिखा रहे हैं। ये बिल्डिंग है, स्ट्रक्चर है और बिल्डिंग में मशीन रखा हुआ है। अब आप समझ लीजिए कि अगर ये सेंटर खुला हुआ रहता तो यहाँ की महिलाएं मुनाफा कमाती, पैसा कमाती, लेकिन इसको कोई देखने वाला नहीं है। बिहार के ताज़ा तरीन मुख्यमंत्री जो विकास के बड़े-बड़े दावे करते हैं, उनके विकास के दावों की पोल खोलती हमारी ये रिपोर्ट है। हम लगातार ग्राउंड रिपोर्ट से, ग्राउंड से आपको दिखा रहे हैं तस्वीरें। नल जल की स्थिति हो गई, सड़क की स्थिति हो गई, अस्पताल की स्थिति हो गई और अब ये उद्योग की स्थिति हो गई। तो बिहार में शाहनवाज हुसैन जी जब उद्योग मंत्री बने थे तो एक आशा जगी थी कि उद्योग के क्षेत्र में अच्छा काम हो रहा था, लेकिन अब आने वाले समय में उद्योग से रिलेटेड क्या काम होते हैं वो तो माननीय मुख्यमंत्री जी ही बता पाएंगे। लेकिन इस तरह की जो भी अ, अ, सेंटर हैं खुले हुए हैं, पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है, हमारा आग्रह होगा माननीय मुख्यमंत्री जी से और विभाग के जो माननीय मुख्यमंत्री और प्रधान सचिव जो होंगे उनसे भी आग्रह होगा कि इस तरह की सेंटर जो हैं उनको फिर से ओपन किया जाए और गांव में जो महिलाएं हैं उनको स्वरोजगार मुहैया कराया जाए, जिससे कि बिहार का बहुत फ़ायदा होगा। उनका तो मुनाफा मिलेगा ही, उससे बिहार को बहुत पहचान मिलेगी और बिहार का भला हो पाएगा। अब इसके ठीक बगल में एक और तस्वीर मैं दिखाना चाहूँगा। ये माननीय मुख्यमंत्री जी का विकास है। आप देखिए, ये Ayushman Bharat health and wellness centre स्वास्थ्य उपकेंद्र दुधारी। यहाँ पे अमूमन आप देखिए, मैं थोड़ा सा पास चल के आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये जो ताला देख रहे हैं ना आप, ये आम आदमी के भावनाओं से खिलवाड़ है। ये ताला देखिए, और ये हम सुबह से आज हम यहाँ पे हैं और सुबह से ताला बंद है। इनमें यहाँ के जो सेंटर चलाने वाले एएनएम है या जो भी बी ग्रेड की, ए ग्रेड के स्टाफ है, उनकी कोई गलती नहीं है। हमने अभी यहाँ के आशा से बात किया, उन्होंने कहा कि बराबर इन लोगों को किसी अन्य कार्यों में लगा दिया जाता है, तो गलती इन लोगों की नहीं है। आप मत खोलिए उसको, छोड़ दीजिए। तो गलती उन लोगों की नहीं है, गलती यहाँ के प्रशासन की है, पदाधिकारियों की है कि इस तरह के बड़े भवन का उद्घाटन कर देते हैं। यहाँ के विधायक जी आज तक विधायक बनने के बाद यहाँ पर नहीं आए हैं। रामनारायण मंडल जी जो कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, वो यहाँ पर नहीं आए हैं। कोई अधिकारी पदाधिकारी देखने वाला नहीं है।
सब अधिकारी मर गया सर।
हाँ आइए हम इनसे बता हम इनसे बात करेंगे। आ, क्या नाम हुआ सर आपका?
नमस्कार, मेरा नाम सिंटू कुमार है सर। मेरा घर यहीं पड़ता है, आप देख सकते हैं।
हम्म, बताइए।
किसी भी टाइम आएंगे सिर्फ आपको बिल्डिंग मिलेगा, आदमी कम मिलेंगे बस।
तो क्या कहना चाहेंगे, ये क्यों खुला हुआ है फिर?
खुला हुआ है तो ये आप देखें कि स्वास्थ्य केंद्र है। स्वास्थ्य मतलब होता है कि आदमी स्वस्थ रहे तभी हमारे देश का विकास होगा। एजुकेशन स्वास्थ्य इंपॉर्टेंट है, बट एजुकेशन तो आदमी जैसे तैसे ले रहा है पर स्वास्थ्य नहीं ले पा रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे उसके बावजूद भी इस इस पंचायत में, Dudhari Panchayat में सत्ताईस टोला है, लेकिन यहाँ पे अवेलेबल आदमी बहुत कम है। आप देख सकते हैं।
ये खुलता है, कभी खुलता है कि नहीं खुलता है?
तो खुलता है तो ये, ये जैसे कि जैसे अभी जैसे कोई आदमी पूजा पाठ करता है तो उसको अगर वो साक्षात पुजारी हो तो उसका कभी कभी भगवान का दर्शन होता है, उसी प्रकार ये कभी कभी खुलता है।
कभी कल खुलता है, कभी कभी हफ्ता पंद्रह दिन में एक आध दिन खुलता है।
तो देखिए बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, जिस प्रकार से भगवान आ, का दर्शन होता है कभी-कभी, उसी प्रकार से यहाँ पे जो स्वास्थ्य कर्मी हैं उनका दर्शन कभी-कभी हो पाता है।
लेकिन भगवान का दर्शन सर उस पुजारी को होता है जो पुजारी जन्मजात वैष्णव हो, जिन्होंने कभी जिंदगी में लहसुन प्याज मीट मछली शराब नहीं, नौ दिन अखंड तपस्या का तब उसको भगवती भगवान का आशीर्वाद मिलेगा। लेकिन ये महाशय लोग उनसे भी बढ़ के हैं, इनका दर्शन होना समझ लीजिए भगवान का दर्शन होने के बराबर है।
स्वास्थ्य मंत्री नए नवेले अभी बने हैं tejaswiyadav, क्या उनको बत-, कहेंगे?
tejaswiyadav उनके पिताजी ने तो पूरे बिहार को लूट के बर्बाद कर दिया, जंगल राज कर दिया, और बिहार में दोबारा जंगल राज का आगमन का ये सूचना आ चुका है। बस nitishkumar पलटू बाबू हो गए,
और जंगल राज चालू।
जंगल राज दोबारा जंगल राज पार्ट टू या पार्ट थ्री का आगमन हो रहा है।
हमको लगता है इधर से जब से ये सरकार बनी है तो खुला भी नहीं है, ये
अच्छा, जब से सरकार बनी है तब से नहीं खुला है।
खुला नहीं है।
उससे पहले तो थोड़ा बहुत खुलता भी था, ये नए सरकार में तब हमें लग रहा है तेजस्वी महाराज जी कभी इसका अगर उसको सपने में यहाँ एक बगल में कन्हैया जी का स्थान है।
लेकिन, लेकिन आप तेजस्वी जी को बोल रहे हैं, यहाँ के विधायक हैं रामनारायण मंडल जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं।
जी
हमने कई ग्रामीणों से बात किया, विधायक बनने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी के जो विधायक हैं आज तक इस क्षेत्र में नहीं आए हैं, हालचाल भी पूछने तक नहीं आए हैं।
जी नहीं, विधायक जी तो आते हैं आपके, लेकिन वो कन्हैया स्थान तक आते हैं, अपने मंदिर का दर्शन वर्शन पूजा पाठ करके चले जाते हैं, क्योंकि उन लोगों उन लोगों को कोई कोई चीज़ का कमी था ही नहीं, परमात्मा बहुत कुछ दे रखा है।
गांव में अभी समस्या है सुखाड़ की, सुखाड़ की समस्या है, लोग रोपनी नहीं कर पा रहे हैं।
जी सर अभी देख सकते हैं, हम लोग भी एक किसान परिवार से हैं। अभी हमारा उधर खेत का जुताई हो रहा है, तो हम दोनों भाई खेत जुताई कर आपको देख के रुक गए। पानी यहाँ पे हो ही नहीं रहा है, और रखिए कि सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट लोगों का, नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों ने नहीं रोप पाया, कुछ लोगों ने धान उन रोपा है।
तो क्या सुखाड़ होना चाहिए घोषित?
सुखाड़ घोषित शायद हो चुका है, डीएम के साहब के तरफ, अंशुल कुमार के तरफ से शायद हो चुका है, नहीं हुआ है तो अंशुल कुमार से हमारी विनम्र प्रार्थना है कि बांका जिला को सुखाड़ घोषित कर दिया जाए, क्योंकि हम लोग जन्माष्टमी से दस दिन पहले धान रोप के फ्री हो जाते थे।
लेकिन एक उपाय और बताया, कुछ ग्रामीणों से हमने बात किया तो जो ओढ़नी डैम में पानी है, अगर कुछ इस तरह की व्यवस्था की जाए, नहर की व्यवस्था की जाए और वहाँ से पानी निकाल के अगर पूरे बांका जिला को मुहैया कराया जाए, तो क्या लगता है आपको कि ये सुखाड़ जो रोपनी की समस्या है उसको ठीक किया जा सकता है?
जी। धन है आप आप जो बोले सर, आपके मुंह में घी शक्कर हो, आपने जो बोला ये अखंड सत्य, अगर ऐसा हो जाए तो हम सब ग्रामीणों का भाग्य समझें कि दो, दो सूर्य उदय हो गया। जैसे एक सूर्य तो भगवान है ही, हम समझेंगे अगर पानी आ गया तो दूसरा सूर्य उदय है। क्या हम लोगों का मुख्य पेशा खेती है?
मैंने ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता है?
जी जी हो सकता है। हम हम लोगों के खेत जो ढड़ाबारी हम लोगों का खेत है सर, वहाँ पे नहर खुदा के हमारे बहुत गोतिया का ज़मीन उसमें चला गया और ज़मीन चला गया, आज तक पैसा नहीं मिला उसका, वो अलग पार्ट हो गया। लेकिन अगर पानी भी आ जाता तो हम उस उससे पटवन करें तो कम से कम अपनी प्यास बुझा सकते हैं।
तो देखिए, ये बहुत बहुत बड़ा मुद्दा है कि बांका पे हम लोग कई गांव में ग्राउंड पे गए और देखे तो सुखाड़ पूरी तरह से सुखाड़ का प्रभाव है और लोग रोपनी नहीं कर पा रहे हैं।
Thank you sir.
तो बांका के डीएम हैं, प्रशासन है, जो भी विधायक हैं, जो भी इस क्षेत्र को देख रहे हैं, उन लोगों से आग्रह है कि इस पर विचार कीजिए और आने वाले समय में इस तरह की समस्या ना हो, इसको लेकर मंथन कीजिए। हम लगातार आपको ग्राउंड से अपडेट देते रहेंगे और सरकार की विफलताओं को और सफलताओं को भी आपको दिखाते रहेंगे। तय आपको करना है सच कौन है और झूठ कौन है। हम केवल सच के कैमरे पे सच दिखाते रहेंगे। कैमरा पर्सन अफसर आलम जी के साथ सागर कुमार, Dudhari panchayat, Banka, Kewalsach news.